Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hey guys welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे किसी भी कीपैड phone में time टलकर या किंग वॉइस को कैसे बंद कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यदि आपके पास भी कोई कीपैड phone है जिसमें आपको यह प्रॉब्लम आ रही हो कि हर घंटे वो ऑटोमेटिक बजता रहता है और समय को बताता है, तो जैसे मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ कि मैं किस टाइप की आवाज़ की बात कर रहा हूँ।
The time is one o'clock.
तो अभी आपने सुन लिया है, हर घंटे में ऐसे time बताता है, तो इससे हमको काफ़ी परेशानी होती है। तो इस time को हम कैसे बंद कर सकते हैं, या फिर हम जब भी phone चलाते हैं तो किसी भी फोल्डर पे ले जाने पर वो ऑटोमेटिक आवाज़ करता है, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे हमने इसका लॉक किया
FM radio. Camera.
तो ये आप देख सकते हैं, इस टाइप से भी ये बजता है और किसी का phone आने पर वो उसका नंबर पढ़ने लग जाता है। तो इन सभी प्रॉब्लम को किसी भी phone में हम कैसे बंद करेंगे, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम फर्स्ट नंबर से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास jmax का phone है, तो इसको हम अनलॉक करते हैं। उसके बाद हमको मेन्यू में जाना होगा। यहाँ पर आपको नीचे सेटिंग में जाना है। उसके बाद आपको phone सेटिंग पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको लास्ट में दिखेगा टल्क बैक, तो इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको इनकमिंग कॉल पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको इसे ऑफ़ कर लेना है। उसके बाद आपको कॉन्टैक्ट पे क्लिक करना है और इसको भी आपको ऑफ़ कर लेना है। उसके बाद आपको डायल पे क्लिक करना है और इसको भी आपको ऑफ़ कर लेना है। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। तो अभी इस phone की सारी सेटिंग हमने बंद कर दी है, तो इसका काम हो चुका है। चलते हैं नेक्स्ट phone की तरफ। तो itel के जो phone है उनमें सबसे ज़्यादा ये प्रॉब्लम आती है, तो अभी हम इसको ठीक करेंगे। तो पहले हम इसे अनलॉक करते हैं, तो आपको थोड़ा क्लियर दिख रहा होगा। तो अभी हम मेन्यू पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर आपको नीचे एक्स्ट्रा का ऑप्शन दिखेगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको किंग टलकर पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको इसे ऑफ़ कर लेना है। तो अभी हम इसे ओके करते हैं। उसके बाद ये ऑप्शन ऑफ हो चुका है। तो इस phone में एक ही ऑप्शन था, तो हमने इसे बंद कर दिया है। तो अभी ये time को नहीं पड़ेगा, तो इसका काम भी हो चुका है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट phone की तरफ। तो ये phone भी itel का ही है, लेकिन इस phone में कुछ ज़्यादा ऑप्शन है, तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले हम इसे अनलॉक करते हैं और यहाँ पर आपको मेन्यू पे क्लिक करना होगा।
FM radio.
Extra.
यहाँ पर आपको नीचे एक्स्ट्रा का ऑप्शन दिखेगा तो इस पर आपको क्लिक करना है।
King voice.
यहाँ पर आपको किंग वॉइस पे क्लिक करना होगा।
Engine setting.
उसके बाद आपको इंजन सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको इसे ऑफ कर लेना है और इसे ओके कर देना है।
On. Off.
तो अभी ये सेटिंग ऑफ हो चुकी है। अगर आपके इसमें इंजन सेटिंग का ऑप्शन है तो आप सिर्फ इस एक ऑप्शन को बंद कर दीजिए तो आपकी सारी सेटिंग बंद हो जाएगी। यहाँ पर जो भी बोलने वाले ऑप्शन होते हैं वो सभी बंद हो जाएंगे सिर्फ इंजन सेटिंग को बंद करने से। और अगर आपके इसमें ये ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो फिर आपको एक एक ऑप्शन को बंद करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको इसे रीड मेन्यू पे क्लिक करना है और इसे ऑफ करना है। और यहाँ पर आपको जितने भी ऑप्शन दिख रहे हैं सभी को एक एक करके ऑफ कर लेना है। अगर आपके इसमें इंजन सेटिंग है तो आपको सिर्फ इंजन सेटिंग को बंद करना है तो आपके सारे ऑप्शन बंद हो जाएंगे। उसके बाद कोई भी वॉइस काम नहीं करेगी। तो अब चलते हैं नेक्स्ट phone की तरफ। तो यहाँ पर हमारे पास hotline का phone है और इस phone में सेटिंग कुछ अलग है, तो इसमें भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो पहले हम इसे अनलॉक करते हैं।
Messaging.
उसके बाद आपको मेन्यू पे क्लिक करना है।
Multi organizer.
यहाँ पर आपको ऑर्गेनाइज़र पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको इसे नीचे लाना होगा। तो लास्ट में आपको ये ऑप्शन दिखेगा टी टी एस सेटिंग, तो इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको डायल नंबर पे क्लिक करना होगा और इस ऑप्शन को ऑफ कर लेना है और इसे ओके कर देना है। तो अभी ऑप्शन ऑफ हो चुका है। उसके बाद आपको मेन्यू रीड पे क्लिक करना है और इसको भी आपको ऑफ कर लेना है। और यहाँ पर आपको कॉलिंग इन नंबर पे क्लिक करना है और इसको भी आपको ऑफ कर लेना है। तो अभी हमने सभी ऑप्शन को ऑफ कर दिए हैं। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। तो गाइस आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कौन सी सेटिंग किस phone में कैसे बंद होती है। यहाँ पर जो भी ऑप्शन होते हैं वो सभी मैंने अच्छे से बता दिए हैं। आप इन सभी ऑप्शन को ट्राई कर लेना। हर phone में अलग-अलग ऑप्शन होते हैं तो वो मैं आपको दिखा चुका हूँ। आपके पास कोई भी phone हो, आप ये सेटिंग को अप्लाई करना तो आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो बस इस वीडियो में इतना ही।